Hello friends, I am Megha and you are watching Genius Mommy. Welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शियर करूँगी पटेटो सेंविच की रेसिपी. So please keep watching. यहाँ पर मैंने लिया है 4-5 मेडियन साइज के पटेटो, 3 मेडियन साइज के ओनियन, टमाटो सॉसम लेंगे, किसी भी ब्रैंड का आप यूज कीजिए. यहाँ पर मैंने देसी घी का यूज किया है, जो कि मैं सेंविच को सेखने के लिए यूज करूँगी. दिन पीजा मसाला, जो कि आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप में मिल जाएगा, easily. मैंने होल आटा ब्रैट का यूज किया है, आप चाहे तो मैंधा ब्रैट का भी यूज कर सकते हैं. मैंने ड्राए मसाले लिए हुए है, सॉल्ट मैंने लिया है, टेस्ट के एकॉडिंग, जीरा लिया है मैंने 1-2 टेबल स्पून, 2-3 मैंने हल्दी लिया हुआ है 1-2 टेबल स्पून मैंने लिया हुआ है धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून मैंने लिया है रैचिली पाउडर and 1-2 टेबल स्पून मैंने लिया गरम मसाला पाउडर आप चाहे तो गरम मसाला थोड़ा सा ज्यादा भी यूज़ कर सकते हैं चिट पिटा करने के लिए अधरवाइस इतना काफी है अभी यहाँ पर मैंने जो पिटेटो लिए थे उससे बॉइल करके पील किया हुआ है देन मैं अब उससे अच्छे से मैश कर लूँगी यह देखिए यह ठीक तरह से मैश हो चुका है अभी इसमें ओनियल्स को आप प्रॉपरली चॉप कर लीजे अच्छे से फाइन चॉप करके आप उसमें एड कर दीजे सारे ओनियल्स देन जो मैंने ड्राय मसाले लिए हुए हैं वो भी मैं इसमें आड करूँगी अब हम इस मिक्षर को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे यह आप अच्छे से माइंड अप हो जाना चाहिए इससे अप अच्छे से मिक्स कीजिए यह बहुत ही अच्छा ब्रीक पर सुटता है फ्रेंड्स यह देखे, यहां पर मेरा dough एकदम ready है, सारे मसाले अच्छे से mix हो चुके हैं यहां पर मैंने gas पे pan रख दिया है, और gas जो है वो मेरी medium frame पर है यह सारे bread यहां पर मैंने एक plate में निकाले हुए हैं अभी हमें जो bread का slice है, उसे पूरी तरह से हम जो tomato sauce लेंगे, उसे cover up कर देंगे bread को हम बहुत अच्छे से tomato sauce से पूरी तरह से cover करेंगे यहां पर मैंने किसान tomato sauce का use का है क्योंकि उसका taste बहुत अच्छा, मुझे काफी पसंदे personally and अभी जो मैंने यह dough ready किया था, इसे हम bread पर बहुत अच्छी तरह से splat करेंगे, इसे थोड़ा थीक रखेंगे हम अगर हम इसे थीक रखते हैं यह बहुत अच्छा लगता है अभी देखिए जो pizza masala मैंने लिया हुआ है, इसे हम इसके उपर sprinkle कर देंगे, अच्छे से आप चिड़क लीजिए इससे friends इसका taste बहुत ही अच्छा हो जाता है, बच्चे बहुत पसंद करते हैं गदम चिटपटा सा pizza जासे टेस्ट आता है अभी जो next slice है bread का उसे भी हम पहले वाले bread की तरह tomato sauce से पूरी तरह से cover करेंगे यह देखिए मैंने कितने अच्छे से किया है, आप बिल्कुल ऐसे ही कीजिए और जब इस पुरे tomato sauce अच्छे से cover हो जाए, यह से हम sandwich के ऊपर रखेंगे, यह रेखिए जाए, cover up कर लीजे, फिर हम इसे घी, इसमें बहा साइट से, दोनों साइट से, जो sandwich का दोनों portion है, उसे हम पुरा घी से cover करेंगे और घी का टीस बहुत अच्छा आता है sandwich में, यह healthy भी बहुत अच्छा है, अगर बच्चे गी ना खाते हो तो इसमें खा लेंगे अभी देखिए मेरा पैन गरम हो चुका है, और मैंने sandwich उस पर रख दिया हुआ है, सेखने की लिए, और इसे हमें बहुत जाद जलाना नहीं है, इसे हमें crispy करना है, golden brown करना है, दोनों साइट से हमकी लगा के बहुत अच्छे से इसे सेखेंगे, golden brown करेंगे, सिर्फ मेरा sandwich बन के ready है, आप इसे sauce के साथ enjoy कीजिए, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए, तो please subscribe मैं चैनल, मेरे वीडियो को share कीजिए, like कीजिए, thank you friends